Strategic management, level of strategy या Different forms of strategy क्या है, ये दोनों ही सेम होते हैं और ऑलरेडी मैंने प्रीवियस वीडियो में कवर कर लिया है, तो आप देख सकते हो, मैं आई बटन में लिंक दे दूंगी Corporate level Strategy और बिजनेस लेवल of strategy. तो आपको कुछ देर बाद यहाँ शो होने लगेंगे ऊपर के कॉर्नर पे, तो आप वहाँ पर लिंक को क्लिक करके देख सकते हो। तो आज हम बात करेंगे, ये हमारा पार्ट सिक्स है, पार्ट सिक्स है और इसमें बात करेंगे Functional Level of Strategy की। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं सुरभि और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Miracle Pathshala. तो गाइज, अभी तक आपने मेरी वीडियोस लाइक नहीं किए तो प्लीज़ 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 लाइक करें, ढेर सारा लाइक करें जिससे मुझे मोटिवेशंस मिले, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें मेरे चैनल्स को, and please press the bell icon. तो चलते हैं इसकी वीडियो स्टार्ट करते हैं Functional Level Strategy की। तो Functional Level Strategy क्या होती है? फंक्शनल strategy क्या है? Departmental division strategy design for each function organisational function, यानी कि प्रत्येक ऑर्गेनाइजेशन फंक्शंस के लिए हम strategy को डिजाइन करते हैं, ठीक है। ये क्या हो सकते हैं? प्रोडक्शन strategy हो सकती है, marketing strategy, advertisement strategy, sales strategy, HR strategy and so on, ठीक है। और हम बात करेंगे कि फंक्शनल लेवल पे क्या होती है कि हम एक मैनेजर को हायर करते हैं तो उन्हें क्या बोलते हैं? फंक्शनल लेवल मैनेजर्स बोलते हैं। और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कोई भी बिजनेसेस, फंक्शंस या ऑपरेशंस के लिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बनाते हैं और अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के अलग-अलग strategy होती है। जैसे कि डिपार्टमेंट्स क्या हो सकते हैं, एचआर हो सकते हैं, परचेजिंग हो सकते हैं, प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, कंज्यूमर सर्विस हो सकते हैं और जो भी हो सकते हैं, ठीक है। तो और एग्जाम्पल जैसे देख लेते हैं कि कोई भी एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, ठीक है, कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उनकी, उनकी एक अलग सी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, ठीक है। तो वो क्या करेगी डेवलप, वो प्रोडक्शन strategy करेगी, ऑब्वियस सी बात है। और जिसे क्या बोलते हैं, डिपार्टमेंटल strategy भी बोलते हैं। आप ध्यान रखोगे इसे समटाइम्स कॉल क्या कहा जाता है, डिपार्टमेंटल strategy भी बोली जाती है। जैसे कि मैंने बताया था कि कॉर्पोरेट लेवल पर क्या बोलते हैं, ग्रैंड मास्टर strategy भी बोलते हैं, तो ऐसे ही इन्हें दूसरा नाम दिया गया है कि डिपार्टमेंटल strategy, ठीक है। तो जैसे कि कोई ट्रेनिंग डिपार्टमेंट है तो ट्रेनिंग डिपार्टमेंट में क्या होगा, ट्रेनिंग strategy अपनाएंगे, किस लिए, क्योंकि हमको एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देनी है, प्रोवाइड करनी है, तो उनके लिए हम क्या करेंगे, strategy अपनाएंगे, है ना। तो इसी तरह हम अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में अलग-अलग strategy अपनाते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको ऑलरेडी कि ईच बिजनेस यूनिट और company has its own set of departments and every departments and and every and functional strategies होती है। यानी कहने के कोई भी एक बिजनेसेस है, बिजनेस के अंदर क्या होता है कि अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होती है और उन डिपार्टमेंट्स के अलग-अलग क्या होती है, strategy होती है। तो वो डिपार्टमेंट्स की जो अलग-अलग strategy होती है उन्हें क्या बोलते हैं, Functional Level of strategy बोलते हैं। और ये क्यों, क्यों बनाई जाती है, क्योंकि जो कंपिटिटिव strategy जो होती है ना, उन्हें सपोर्ट करने के लिए अडेप्ट की जाती है, जिससे कि हम मार्केट में सस्टेन कर पाए लॉन्ग टर्म में, और जिससे कि क्या हो, हमें साथ-साथ प्रॉफिट भी हो, है ना। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कि कोई भी कंपनी है, ठीक है, यहाँ देख लो आप एग्जाम्पल्स। एक कंपनी है following a low cost competitive strategy needs a production strategy that emphasizes reducing the cost of production and also कहने का सेंस यहाँ है कि कोई भी कंपनी है वो क्या करेगी कि लो कॉस्ट कॉम्पिटिटिव strategy की उसकी जरूरत पड़ती है, तो क्या करना है उन्हें प्रोडक्शन strategy अपनाते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो रिड्यूस हो, कॉस्ट को रिड्यूस कर सके, इसलिए वो strategy अपनाते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में प्रोडक्शन strategy करके। ठीक है, तो जैसे कि एचआर डिपार्टमेंट है, तो एचआर डिपार्टमेंट में क्या होगा कि एचआर strategy अपनाएंगे। क्यों अपनाएंगे कि हम नंबर ऑफ जो भी एम्प्लॉयज़ है उनकी जो नंबर है संख्या हम उनको कम कर पाए, यानी कि यहाँ देख पा रहे हैं lowest possible number of employees who are highly qualified हैं वर्क फॉर द ऑर्गेनाइजेशंस, यानी कि हम ऐसा एम्प्लॉयज़ चूज करना है, हमें सेलेक्ट करना है कि जो हाईली क्वालिफाइड भी हो, ऑर्गेनाइजेशंस के लिए अच्छे एम्प्लॉय भी साबित हो और कम से कम नंबर में हमें सेलेक्ट करना है। तो ये है हमारी functional level of strategy. Hope you guys मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल्स को and please press the bell icon. और फ़ोन अगर आपको मेरी पीडीएफ चाहिए इस वीडियोस की या आने वाली वीडियोस की, तो मैं थ्री टू फोर वीडियोस के बाद मैंने जैसा भी कहा था कि वो अपलोड कर दूंगी। तो तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, be healthy and keep learning, thank you.